नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुभास और आप सभी का स्वागत करता हूँ एके ओनलाइन सपोर्ट यूटीब चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSC एप के बारे में साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो भी CSC पर new message मिलते हैं यानि जो notification आता है आप इस app की मदद से दोस्तों आप तुरंट पता लगा सकते हैं साथ ही यहाँ पर कुछ survey मिलते हैं जो की आपको पुड़ा करना होता है साथ ही आपको यहाँ पर feedback का भी options मिलता है तो इसमें कैसे login करना है इस सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे पहले तो Google Play Store को open कर लिजेगा और उसके बाद आपको CSC एप को install कर लेना होगा जैसे आप CSC एप सर्च करेंगे आपके सामने यहाँ पर second में आ जाएगा इस एप को आपको install कर लेना है टेस्टेशन करने के लिए simple इस एप पर आपको जाना होगा और उसके बाद आप सबसे पहले अपना CSC ID इंटर करेंगे अपना registered number इंटर करेंगे, submit करेंगे, फिर एक OTP आएगा, OTP को submit करने के बाद इस एप पर आप पूरी तरह से finally login हो जाएंगे अभी चलिए हम जानते हैं कि CSC एप पर आपको survey कैसे complete करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह dashboard open हो चुका है, यहाँ पर survey वाले option पर जैसे हम click करते हैं तो हमारे सामने कुछ ऐसा interface देखने को मिल रहा है फर्स्ट में आप देख सकते हैं daily reporting for CSC activity और नीचे आप देख सकते हैं survey for CSC service तो फर्स्ट में हम यहाँ पर click करते हैं daily वाले option पर जैसे हम यहाँ पर click करते हैं तो हमें पूछ रहा है do you open your center today? तो yes मैंने open किया है, मैं यहाँ पर yes करूँगा, फिर next करूँगा यहाँ पर पूछ रहा है how many customer did you service today? यहाँ पर दोस्तो आप अपने अनुसार जो है click किजेगा तो हमारे पास कम से कम जो service के लिए आते हैं customers वह 5-10 मानके चलिए तो यहाँ पर आप click कर सकते हैं अपने अनुसार 5-10 या फिर 10-20 या फिर 20 प्लस तो कुछ अपने अनुसार यहाँ पर select किजेगा तो मैं यहाँ पर select कर लेता हूँ कि कम से कम दोस्तों यहाँ पर 10-20 तो चलिए मैं आपर select कर लिया हूँ उसके बाद next करूँगा और उसके यहाँ पर पूछ रहा है कि अपने डिजिटल शिवा पॉडल से आज transaction किया है तो आप यहाँ पर अपने अनुसार yes, no कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों मैं आभी कर देता हूँ no तो फिर से हम यहाँ पर next करेंगे के बाद did you provide digital service to customer today यहाँ पर पूछ रहा है digital service आप customers के यह use किये हैं आज तो आप यहाँ पर जो है yes कर सकते हैं आप अपने अनुसार फिर से हम next करेंगे यहाँ पर पूछ रहा है did you any bbps transaction today तो मैंने यहाँ पर नहीं किया है तो इसके लिए मैंने यहाँ पर no किया आप अपने अनुसार यहाँ पर केज़ेगा साथ ही यहाँ पर है साथ में जी टू सी सर्विस है तो जो भी है आप यहां पे क्लिक करके नेक्स्ट कीजिएगा उसके बाद पूछ रहा है हाडो यू रेट सी सी सर्विस आप सी सी सर्विस को किस परकार से रेट देना चाहेंगे तो मैं यहां पे जो फाइव स्टार दूंगा और उसको सब्मिट करूंगा कुछ इस प्रकार से आप यहां पे कर सकते हैं आपका सर्वे कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आप पूलोज वाले बटन पर क्लिक करेंगे उसके बाद दो आपके पास लैप्टॉप या केंप्टर कितने हैं आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं तो आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं आपके पास जितना भी है मेरे पास जो भी है हम यहां पर सेलेक्ट कर लिए हैं साथ ही आप यहां पर देख सकते हैं पूछ राई विश इस दा मॉस्ट popular service in your area हमारे एरिया में यहाँ पे डीजी पे और PMG दिशा सबसे most popular है तो हम इस पर किलिक करेंगे किसी में आप किलिक कर सकते हैं मैंने यहाँ पे किलिक किया PMG दिशा फिर से हम next करेंगे do you have fingerprint scanner आपके पास है या नहीं आप यहाँ पे दीजेगा मैंने दे दिया है do you have iris scanner मेरे पास अभी नहीं है तो मैं यहाँ पी no कर दिया हूँ do you have and other kit for enrollment यहाँ पे आपके पास जैसे है आप यहाँ पे किलिक कर जीएगा do you you have a printer और आप यह पासगर है तो आप yes किजिएगा साथ ही आप यहां पर जो है पुछ रहा है how do rate your service मैं यहां पर five star दे करके submit करूँगा आप अपने अनुसर कुछ इस प्रकार से submit करके close कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से option आ अब यहां पर बोल रहा है कि daily आपने survey कितना complete किया है order में आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार साथ दिया हुआ है और total survey यहां पर दिया हुआ है तो आप अपने सर्वेश यहां से continue कर सकते हैं जो भी आपके पास सर्वे आता है अब हम यहाँ पर बैक करेंगे अब आप बैक आएंगे तो आपके सामने यहाँ पर स्टर्टस दिखेगा कि आपने डेली का सर्वे या फिर सर्वे कितना कप्लीट किया है साथ में आपने कितना feedback दिया है यह सारा report यहाँ पे चेक कर पाएंगे साथ ही यहाँ पे OTP पर क्लिक कर पे service को login कर सकते हैं OTP या सेकूर कोट की मदद से जो की already इस पर मैंने वीडियो बना दिया है तो आप चाहे तो यहाँ से कर सकते हैं कुछ इस परकार से बहुत ही असानी से आप यहाँ से इसको यूज कर सकते हैं दोस्तों मैं उमीद करता हूँ आपको पता चल गया है किसी ऐसी एप को आपको कैसे survey देना है और साथ ही इससे आपको कैसे यूज़ करना है अगर दोस्तों वीडियो वसन आया तो प्लीज लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ जरू सेर करिए ताकि इसके बारे में उन्हीं भी पता चले चाल पर पहली बार आया है तो सब्सक्राइब कर लेजे हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू सो मच थेंक्स पर वाचिंग इस वीडियो